कि नमस्कार दोस्तों रिए इसके सनिकेट भी में एक बार फिर से स्वागत है और आप लोगों को जानकारी है कि बर्तमान समय में हम लोग उच्चितम नयाले पर चर्चा कर रहे हैं इसके पूर्व के लेचे में हम लोगों ने उसकी अस्थापना उसके गठन के पूर्व जो तो आज के इस लेक्चर में हम लोग उच्चितम नयाले के प्राधिकार छेत्र और सक्क्तियों के बारे में चर्चा करेंगे कि बहा कहां कहां तक मामलों की सुनवाई कर सकते हैं और उस पर अपने नेड़े दे सकते हैं उसमें जो मामले की सुनवाई किया जा सकता है उच्चितम नयाले में महलिक अधिकार विभिन राज्यों से संबंदित विबाद से देखा जाए तो इससे संबंदित कई प्राधिकार और छेत्र अधिकार हैं जिनके बारे में उच्चितम नयाले में मैटर को लाया जाता है केसिस को फाईल किया जाता है, अपील किया जाता है और उस पर सुनवाई के बाद निर्ड़ दिया जाता है तो हम इनके कारियों को उसके सुरूख के अधार पर कई भागों में विभाजित करते हैं जिसे हम एक एक करके यहां पर देखने का प्रयास करेंगे प्रारंभिक छेत्रा धिकार काताथ पर एक ऐसे छेत्र से है और उसमें उत्पन हुए मुकदमे से है जिसकी सुनवाई केवल और केवल उचित्र नियाले में किया जा सकता है जैसे केंद्र और राज्यों के बीच उत्पन विभाद, केंद्र और कुछ राज्य तथा दूसरी तरफ राज्य या कुछ राज्यों के बीच विभाद, दो या दो से अधिक राज्यों के बीच विभाद, यह तीन परकार के जो हैं जो केवल उचित्र नियाले में लाए सकते हैं इसे उचे नह ermें पहली बार प्रस्थुत नहीं किया जा सकता कहने का मतलब केंद और राज या कुछ राजियों के भी में भी बात्त पन हो केंद्र और उरक प्छराज्य एक तरफ हो दूसरी तरफ किया जा सकता है दूसरा है प्रारंभिक समवर्ति अधिकार इसे प्रारंभिक एक मेव छेत्रा अधिकार भी कहा जाता एक मेव छेत्रा अधिकार का ताथ पर यह है कि केबल और एक ही जगा पर वो है उच्चितम नियाल है जो यहां से समवन्दित माइटर जो तीन प्रकारते मैंने बता है इसे समवन्दित पीडिये भी आपको मिलता रहेगा इसलिए इस लेक्चे को सुनना ज़्यादे इंपोर्टेंट है समिधानियों राजब्योस्ता एक ऐसा टापिक है जिसके बारे में कांसेट का क्लियर होना बहुत जरूरी है और अगर कांसेट क्लियर हो जाता है तो प्र समवर्थी कहने का मतलिये है कि यह एक ऐसा प्राथिकार है उचितम नयाले का जो उचितम नयाले के साथ साथ में मैं भी मैटर को परस्तुत करतेने के लिए जो इस सक्षम बनाता है यानि कि इसमें जो भी भी सरक्षे रखे देंगें उससे संबंधित मामले यादि उत्पन तो इसे जो है, हाई-कोड और सुप्रीम कोड इन दोनों ही जगहों पर प्रस्तुत किया जा सकता है। सुप्रीम कोड में आठकिल 32 के अंतरगत और हाई-कोड में 226 के अंतरगत इसे लाया जा सकता है। इसके अंतरगत मौलिक अधिकार, fundamental right, मौलिक अधिकार के संदर्व में ये दी कोई विबाद उत्पन होता है और अबेक्टी के मौलिक अधिकार प्रभावित होते हैं, तो उससे संबंदित जो है मैटर अनुचे 32 के अंतरगत सुप्रिम कोट में और अनुचे 226 के अंतरगत ह काई कोट में लाया जा सकता है, इसके अंतरगत दोनों ही नियाले के द्वारा, पांच प्रकार की रिटें, बंदि प्रतिच्छी करण, परमादेश प्रतिस्विन, उत्प्रेशन और यों अधिकार प्रिक्छा जारी किया जा सकता, जब हम मौलिक अधिकार का अधियन कर र से संबंधित विबाद उत्पन होते हैं और इन विबादों को हाई कोट के साथ साथ सुप्रिम कोट में लाया जा सकता है, अगला है, अब यह यह ज़िए, अब यह ज़िए छेत्रा दिखा लिए, जैसा कि यह जांकारी कि भारत में इस्थित अगर नियाले की बात किया जाए, तो सुप्रिम कोट अधिनस्त उच नियाले के ऊपर एक सर्वोच अस्तर पर विद्दिमाने नियाईक ब्यवस्था है, जो भारत में सभी पंचाट अधिनस्त नियाले और उच नियाले के डिक उचितमने आले के अपीली छेत्राधिकार की जो वेवस्था है वो आर्टिकल 132 के अंतरगत किया गया है 132 में अपीली छेत्राधिकार की संगरभी में फ्रावधान किया गया है और इसे भारत के उच्चिने आले विभिन प्रकार के निया अधिकरणों के विभिन प्रकार के नेड़े आदेश और अंतिन दंडादेश के विर्ध अपील को जुस्तुनेने का अधिकार है तो इसके अपीली छेतरा अधिकार को चार भागों में बाटा जा सकता है एक तो संबैधानिक है संबैधानिक मामले में ये अपीले सुन सकते हैं और दूसरा सिविल मामले में हैं, तीसरा दांडिक मामले में हैं, और एक जो है विसेस मामले भी हैं, ये चार प्रकार के मामले हैं जिनमें, उच्यतम न्याले या अन्य न्याइधिकरणों या अधिकरणों के दिये गए नेड़े डिक्री या अंतिम आदेश के विर्ध अपीले सुन सकता है, ये कहीं पर कोई भी ऐसा विधिका प्रशनुद्पन हो जाता है, जिसमें संविधान की व्याक्या से संब्धित मामले अंत कर देता है कि इसे जो इंच्च्टम न्याले में फ्रस्तूत किया जाए इस मामले पर विजञत जाया सकता है, तो इसे संब्धित मामले की जो है अपील उंच्च्टम न्याले में किया जा सकता है आठकिल 133 के अंतरगत ये बेवस्था किया गया है कि सिविल मामलों में येदि कोई ऐसा बिजी का महतुतूरुक मामला आ जाता है जिसमें सम्विधान की ब्याक्ख्या से सम्बंदित कोई सार्वान प्रश्ट अंतरग नहीं धूता है और उच्छ नयाले के त्वारा प्रमा कि 134 के अंतरगत ये बेवस्था किया गया है कि दांडिक मामले में भी उच्छ नयाले से उच्छ नयाले में अपील किया जा सकता है जब उच्छ नयाले दोस्मुत ब्यक्ति को उच्छ नयाले में मामले आने के बाद उसे मिर्तु दंड दे दिया हो या दूसरा ऐसा कंडि को मिर्टुदंड की सजय सुना दिया हो या तीसरा स्वें उच्छितम न्याले या प्रमारित कर दे कि मामला इस तरीके का है जिस पर उच्छितम न्याले में विचार करना आउस से खरें तो उस कंडिशन में यहां वर्दांटिक मामले से सम्मंदित नेड़य को अपील के प्रचार्ट और न्या धिकरणों के बिर्द अपील के लिए उच्छितम न्याले स्वें विशेष प्रकार की अनुमत दे सकता है तो इस प्रकार से अपीली छेत्रा धिकार 132 के अंतरगत वर्डित है जहां पर संभाइधानिक सिवित दांडिक और विशेष प्रकार के अपील उच्छितम न्याले में किया जा सकता है तो यह थी अपीली छेत्रा धिकार के संदर्व में प्रावधानिक अब इसके अलामा प्रामर्सी प्रामर्सी अधिकार प्रामर्सी अधिकार आर्टिक 143 के अंतरगत वर्डित है और इसमें राष्टपत को यह थिकार दिया गया है कि यह दिविधिकार कोई ऐसा महत्पूर्ण उत्पन हो जाता है जो सारवजरिक महत्तोका है या कोई पूर्व की संधियों संजोते के कारण से कोई विवाद उत्पन हो जाता है तरह दोनों ही प्रकार के मामलों में राष्टपत के दवारा उच्चितम नियाले से प्रामर्सी मागा जा सकता है पहला मामला क्या था कि कोई विदिका ऐसा प्रशनुत्पन हो जाता है जो अपने स्वरूप में सारवजनिक महात्वा होता है और दूसरा ये है कि ये पूर्व की कोई संधी समझोते के कारण से कोई प्रशनुत्पन हो जाता है तो दूसरे प्रकार के मामले में उचितम न्य नहीं है राश्टपत के दोरा उसे मारना या न मारना राश्टपत के इच्छा पर इंग्चर करता है कि तू पहले संद्रब में जहान पर सलाह देने के लिए बात नहीं है वो ​सलाह दे भी सकता हूँ और नहीं भी दे सकता इसी तरीचे से जो सलाह दिया जाएगा और राश राश्ट्न में ना उच्थन नियाले निया प्रामर्स देने के लिधा और ना ही राश्टरपत और द्म्म को माने माने के लिधा यह 9133 एंट प्रामर्स यहेदिकार के रूप में जिसे राश्टरपत के दौरag Do распरकार की स्थितिया बता जिसमें उचतम न्यायाले से फ्राफर्स माख सकते हैं और ये उसके उपर निर्भर करता है कि वह प्राफर्स दे या जान ना दे या राष्टत प्रामर्स को माने या ना ना माने पहले मामले में ने अनौद रहें थे राष्टत के लिए ये पादिकारी नहीं है कि अगला है अभी-लेख ने आयाए कि अभी लेख ने आया लै अविलेख नियाल रूप में काम करेगा, अविलेख नियाले से ताठपर यह है कि उच्चता मन्याले के निड़ और कारवाहि денег को सारबकालिक रूप में एक साच के रूप में अभिलेखित किया जाएगा साच के रूप में रखा जाएगा और किसी उसी प्रकार के मामने में सुरुआई के दौरान उस साच को या नेड़े को प्रस्तुत करने पर उसकी बिधिमान्यता के संदर्व में कोई सवाल नहीं किया जा सकता है। कहने का मतली जो कोई निड़े देगा उस निड़े को लिखित रूप में रखा जाएगा और कहीं कोई मैटर उसी से संबंदित या उसी तरीके से आता है तो वहां पर उसे साक्ष के रूप में प्रसुत किया जाएगा और उस पर कोई सवाल ख़़ा नहीं किया जा सकता है। दूसरा यह है कि उच्चितम न्याले को स्वें अपने द्वारा दिये गए निड़े को लागु करवाने के संदर्व में निर्देश देनी की सकती है और यदि निर्देश दिया जाता है और उसको लागु नहीं किया जाता है तो वह कोट के द्वारा दिये गए डिसीजन और निड़े और वर्डिक्ट का जो है कंटेम्ट होगा ऐसे इस्तिती में उस कंटेम्ट के बिर्द भी कोई भी जो है दंद जोकी वेवस्था के अमस को भी ये इस्ति फ्राप्त है और उनके द्वारा सीविल और दांडी के दोनों ही प्रकार के मामलों में कोर्ट आफ कंटेम्ट के लिए दंद देने की ब्यौस्था है और दंद देने की ब्यौस्था के हूप में जो है च्छा भरुस की जो है जिल या 2,000 रूपए की हिस या दोनों दिया जा सकता है, यह Quote of Contempt के अंतरगत की वेवस्ता है, जो कि अभिलेक नियाले के अंतरगत आता है, यानि कि अभिलेक नियाले में दो बाते हैं, जो भी decision यो कारवाई आऊंगी, उसे साक्ष की गूप में सारवकारी गूप में रखा जाएगा, और किसी भी प् स्वेँ अतरगत के अंतरगत दंड देने का अधिकार होगा, और यह दंड देने की बेवस्था छे वर्स की सज़ाद दो हजार उपले जुर्माना या दोनों किया जा सकता है और ऐसा अधिकार ना केवल उच्छेतम नेयाले को बलकि उच्छे नेयाले को पंचाट को नेयाधिकर्णों को भी जो इत्राप्त है जो कि सिविल और दांडिक दोनों मामले में दिये जा सकते हैं जैसे के संदर्व में एक उदाहर कोर्ट आफ कंटेम्ट का यह बताया जाए कि कि किसी विव्यक्ति की किसी रिपार्टमेंट में पोस्टिम होती है और कुछ ऐसे नीतिकत मामले आते हैं जिससे उसके बेतर भुक्तान के संदर्व में समस्याय उत्पन्व होती है गुवेक्ति कोट जाता है और कोट उस बेक्ति के अगले आदेश तक जब तक कि उस मामले में पेंडेंसी है पेंडिंग है वो मैटर तब तक के लिए उसको बेतन भुकतान का आदेश जारी करती है अगले वेवस्था है वेवस्था हरा यहां खिर अगले पुर्णा विलोकन करके यहां पर इस बात को समझता है कि उच्छे तमन्याले के साशाट उच्छ न्याले के एक ऐसी सक्थी है जिसके अंतरगत संसद जिसके अंतरगत उच्छ तर नियाले और उच्छ नियाले के द्वारा संसद या राजविधान मंडर के द्वारा बनाए गए कानून या कारिपालिका के द्वारा दिये गए आदेश की समिछा करने और जाच करने का अधिकार होता है और यदि इसके अंतरगत कोई भी कानून या आदेश समिधान की ब्यवस्था के अंगूप नहीं पाया जाता है या संगत नहीं पाया जाता है या टकराओ की इस्तिती में होता है तो न्याले को यह अधिकार होता है कि वो उस कानून या आदेश के उस भाग जो कि टकराओ की कुछ इस्थिति में आता है उस सीमा तक सूनिगूसित कर देता है जहां तक वो सम्धान की व्यवस्था की व्रुद्य संगत नहीं होता है या डकुराओं की इस्थिति में केंदर और राज़े के बीक में संघात्मक सासन व्यवस्था और प्रणाली वाले देशों में सक्तियों का भी भाजन किया गया है और यह कोई कि सरकार दूसरे के छेतर महाँस तक छेव करता है या अपने सीमाओं को लांगने का प्रियास करता है तो सुप्रीम कोट के द्वा हां की जो सरवूचता है प्रणी कर form के के संब्हाद के संबंक है ये तीनों ही बातों और तीनों आधारों पर नियाई पुन्रा विलोकन को अस्थापित किया गया है और उचितम नियालय के द्वारा जो नियाई पुन्रा विलोकन का क्रियानमें किया जाता है वो इन्हें बिंदूों के उलंगन के आधार पर किया जाता है यदि कोई संविधान की सरवोचिता कुछ नोती देता है या उ कीके और या इस सब्सक्राइन की तरह कैसे सब्चता मॉनिक अधिकार करें फ Keah सब्सक्राबन होता है तो उसके किया एक सब्सक्राइब हो जाता है तो जो एक तो औरस्व네 उसका आधार, तो इन तीनों आधारों पर जो की इसके उलंधन की रूप में आएगा उसके आधार पर जो है न्याय कुर्णा वल्योकर किया जाता है, लेकिन न्याय कुर्णा वल्योकर की सीमाई भी है, न्याय कुर्णा वल्योकर की सीमाई इसलिए है क्योंकि असपष्ट औ तो उसके सीमा और दायरे में रहकरेekे इसे किया जा सकता है, तो अश्परश्छूर लेकित सम्पीधान की बेवस्था है, और इसे तरीके से विद्धवारास थापित परक्रिया है, विद्धवारास थाफित परक्रिया के कारण से और ही लिनयाइद पुर्स, लेकिन यही पर जो अंतर है वो अमेरिका से थोड़ा सा अंतर हो जाता है क्योंकि अमेरिका में जिए की उचितम परक्रिया की अधार पर नयायाले को किसी मांड़े की ब्याख्या करने का अधिकार है यही एक ऐसा बिन्दू और फॉइंट है जिसके अमेरिका की जो न्याई पुर्राव लोकन की ब्यवस्था है वही वहां के उचितम न्याले और संघिय न्याले की सक्ति को बहुत ही जादा कर देती है और दुनिया का वह सबसे सक्तिसाली न्याले हो जाता है तो इस तरीके से असपस्टोर लिखित सम्मिधान तथा विद indoor अस्थावित पर लिए ये दोनों ही ऐसे पॉइंट्स हैं जो न्याई कुन्राव लोकन के पॉइंट पर सीमाईं लगाती हैं इसके आलोचना भी किया जाता है क्योंकि भारत में संगात्मक सासर परडाली है सरकार के द्वारा वास्तविक रूप में सक्तियों का क्लियार्मिन किया जाता है नीतियों का निर्माण किया जाता है और कल्यानकारी योजनाओं को बनाया जाता है तो यहां पर जब न्याई कुम्राव विल्यकल उचितम न्याले के द्वारा क्रियान मित किया जाता है तो यह माना जाता है कि कई बार इसके द्वारा बहुत ही परंपरागत और अमदारवादी यानि कंजर्बेटिव सूच के द्वार नेड़े दिया जाता है जिससे कारे पालिका के कारे और उचितम न्याले के नेड़े में टकराव की इस्थिति आती है दूसरा ये है कि बार बार ये चीज़े कही जाती है कि उचितम न्याले अपने आदेश को भी पलटता रहता है इहीं बातों के आधार पर तो दूसरा ये भी पॉइंट है जिसके आधार को उसमें आलोचना है। तीसरा ये भी कहा जाता है कि ये संभीधानिक सीमाओं को लाधने का काय करता है। कि 13 में कहा गया है कि कोई पूर्वका अगर कानून है और संभीधान से संगत नहीं है तो उस भाग तक हुआ समाप्त हो जाएगा। और यहीं नहीं पुर्णा वेडियोफन का भातिस संभीधान राजवेवस्था में एक आधहार बन जाता है। तो इस तरीके से देखा जाए तो एक तो आउचित्य हो गयाता है। दूसरा नहीं पुर्णा वेडियोफन का क्रियान में हो जाता है। तीसरा उसकी सीवाएं हो जाती हैं और चौथा उसकी आरोचना हो जाती है। यह पॉइंट नहीं पुर्णा वेडियोफन के अंतरगत आपको ध्यान में रखना होगा। जो यहां पर मैंने पॉइंट के रूप में बता है। अगरा एक और है प्रावधान पूर्णा की समिच्छा पूर्णा समिच्छा पूर्णा समिच्छा आठ के लिए 137 के अंतरगत आठ के लिए 137 के अंतरगत तो उचितम न्याले को अधिकार दिया गया है कि अपने पूर्णा की वह समिच्छा कर सकता है। यह ब्यवस्था और सकती ही पूर्णा की समिच्छा के अंतरगत आता है। तो इस तरीके से कर देखा जाए उचितम न्यायाले के प्राधिकार सक्ति और छेत्राधिकार में तो यहां पर साथ पूर्णा विलोकन तथा पूर्णा की समिच्छा तो इस तरीके से साथ पॉइंट हैं जो उचितम न्यायाले के सक्ति और प्राधिकार को असपश्च रूप में ब्याक्षा करते हैं। इसको ध्यान में रखना थोड़ा सा ज्यादा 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 इसलिए है कि वो की परिच्छा में जब आपसे प्रश्ण पूछे जाते हैं तो हां पर ज्यादा समय नहीं होता आपके पास। और लिखने के लिए अगर आपको सोचना पड़ेती निस्चे तोर पर समय कर मिलेगा और अन्य प्रश्णों के साथ म्याय नहीं कर पाएंगे जो उसी प्रश्ण पत्र में पूछा गया है। इसलिए आपकी knowledge जो है बहुत ही clear होना चाहिए और उसे concrete और compact रूप में उत्तरपुष्टिका में लिखने की छहंता का विकास भी करना होगा। और ऐसा आप बार-बार जो है उस तरीकी के प्रश्ण पत्र को बना करके लिखने के आधार पर बिक्सित कर सकते हैं जो आपको बार-बार करने होंगे। इसे उचितम न्यालय के अगर चर्चा हो रही है तो वहां पर उसमें वकालत करने वाले और परभी करने वाले लायर और वकीलों के बारे में थोड़ी सी जानकारी और चर्चा हम लोग कर लें तो बेहतर होगा। दुम सूटब मुद्ट अधिवक्ताओं की बात किया तीन प्रता के अधिवक्ता वहान कारवायध होते हैं एक तो वरिष्त अधिवक्ता बरिष्ट अधिवक्ता होते हैं एडोकेट अन्रिकार्ड होते हैं और तिसरे जो है अन्ने अधिवक्ता होते हैं ये अधिवक्ता के प्रकार होते हैं बरिष्ट अधिवक्ता होते हैं जो अन् Γोह भी होते तुछ हैं बलकि उनको इस रूप में उच्छ तम नयाले द्वारा मान्ड़ता दिया जाता है और ये court में बिना educate on record के उपस्तित नहीं हो सकते हैं या अपनी कनिष्ट के बज़ा किसी नियाले में पैर भी नहीं कर सकते हैं मामले की तो ये होते हैं बरिष्ट अधिवक्ता दूसरे होते है educate on record ये किसी मैटर में जो है अपील फाइल करते हैं किसी मामले की जो है फाइलिंग करते हैं जो है अपील फाइल करते हैं और दूसरा बरिष्ट अधिवक्ता के साथ जो है कोट में रिकार्ट को पेस करनी का इनके पास अधिकार होता है तुने educate on record केते हैं अन्य अधिवक्ता आईसे होते हैं जिने अधिवक्ता अधिवक्ता अधिवियम 1961 के अंतर व्यक्त जो है किसी राजी के बार काउंसिल में जो है ये रजिस्टर होते हैं ये educate on record की तरह से रिकार्ट पेस्ट नहीं कर सकते हैं लेकिन वो किसी पार्टी की तरफ से वहां पर प्रस्तुत हो सकते हैं और उसकी मामले की पैर भी कर सकते हैं तो इस तरीके से उचितम न्याले में बरिश अधिवक्ता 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 कारे करते हैं तो आज के इस टाफिक में जो कि उचितम न्याले की दूसरा भाग था उसमें हम लोगों ने उचितम न्याले के प्राधिकार सक्तियों और कार इत्याद को देखा कि उचितम न्याले का दायरा कहां तक होता है, किस प्रकार के मामलों में वो मामले की सुनवाई कर सकते हैं, किस मामले में वो पहली बार ही मामले की सुनवाई करते हैं और कुछ ऐसे अबिलेक से होते हैं इस तरीके से उचितम न्यालेद नाकेवर, उचितम सब्दों में है, बनकि वो अपने कारे में भी उचितम है, जो भारत में अस्था में दिभिन प्रकार के नियालेई व्यवस्था की सीव्स पर भी दिमान होता है, और इसके साथ हम रोगों ने कोड में पहर भी करने माले अधिवक्ताओं के प्रकार के बारे में भी अध्यन किया। उम्मीर करता हूँ इस लेक्चर के बाद उच्छेतम न्यादे के बारे में एक अस्पष्ट दृष्टिकूंड का आपके बिकास हुआ होगा। तो आज के लेक्चर में पसीदना ही पुना अगले लेक्चर में हम एक नैट आपके साथ आपसे मेलेगे। तब तक के लिए नमस्ताइब।